कि अभलो मेरे प्यारे बच्छों मैं आपका केमेंस्टी टीचर उमेश सर्थ आधियर रूले के आपको नेक्स्ट वीडियो जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं दूसरे कर्बारे में दूसरे मॉनो सेक्राइड इसके बारे में मेरे बच्छों रख्टो उसके बारे में एक लंबी सांस लेते हैं और अपने यह उसके बारे में fructose के बारे में हमने सबसे पहले ये बात को पढ़ लिया था कि जो glucose है उसमें functional group क्या था CHO कि जो fructose होता है उसमें functional group क्या होता है ketone C double bond O दोनों का molecular formula क्या है C6H12O6 मतलब दोनों के molecular formula similar है और क्या difference है functional group इसका मतलब में तरीके से कह सकते हैं कि glucose and fructose क्या है functional isomer क्या है प्यारे बच्चों functional isomer क्या है प्यारे बच्चों functional isomer पूर सकता है objective में MCQ में important question है ध्यान रखेगा ठीक चलो बात करते हैं ठीक क्योंकि six carbon इसमें भी है तो इसको क्या बोलते है आपने एक्सो जोगर क्यों बोला क्योंकिस में functional group क्या है किटो है इसको मुने क्या बोला keto जैसे glucose पूलकोज आप डेक्स्ट्रो रोटेटरी था वो पीपिल को naturally जो मिलता था वो कैसा था टेक्स्ट्रोडेटरी वह प्लेन पोलिराइज लाइज को रोटेट करता था क्लॉक वाइस लेगन फ्रक्टूस क्या है नैच्रली के स्पॉर में मिलता है लेवियो मतलब समझ गया वह पीपील को रोटेट करेगा एंटी क्लॉक्वाइस ठीक है यह ग्लूबोज का सब्सक्राइब कारवन होगे 123456 ठीक है बस अंतर इतना होगा कि चुकि कीटोन फंक्शनल गुरूप पर आपको अच्छे से पता है कीटोन तभी किनारे नहीं हो सकता है तो यहां क्या होता है च्छ बाकी कारवन दो लोगों से जुड़ा है तो कीटोन हमेशा क्या होता है किटोन नमबर 2 लगा होता है तो यहां क्या होता है यह रहां ने speaking। सब कुछ वैसे ही है बस वहां पर पहले नमबर पर था यहां क्या होता है की टो नोगा हुआ है तो कि किनारे लग नहीं सकता और बाकी सिमिलर स्टॉक्चिर आपके सामने अब चूकि इसका भी स्टॉक्चर द्यान से नीचे से देखे तो इसका स्टॉक्चर किससे मिल रहा है इसको क्या बोला है इसको क्या पोलते हैं क्योंकि इसका स्टॉक्चर की से मिल रहा है इस इसwww इसका स्टॉक्चर के साथ दी वाला और लेवियोज है तो माइनस क्या है यह फ्रक्टोज ठीक चंपियंज ठीक अनुद हाँ ठीक है एज इस वल फिर यह भी क्या है नेचर में साइकलिक फॉर्म में एग्जिस्स करेगा एक मैं आप में सीख लिया है तो चीजें इतनी आसान आपके लिए हो जीन कि करता है झिन होता है कोशिस करेगा एक सिक्समेंबर्ड के यह था जाता है पनिते यह फ्रक्टो canaly雨 चैनते ने तो टेंथे पाइरे नोज वैसे इसको आगे अभी आप देखो क्या बोलेंगे पी ले नोज किया नम्हों नोज के नाम से आपको मिलेगा तो वैसे हुआ आपसे बोला अब तो श्रेट चेन में भी एक्जिस्स करेगा और दो साइकलिक स्रक्चर लाइग लूपो तो यह प्रक्टो उसका क्या स्टेट चेन आपको बनाना आता है यह अलफा और यह बीटा प्रक्टो समझ को तुम गई होगे अलफा बीटा अरे सर्याद हो गया आप सब्सक्राइब और यह यहां क्या है तो पांचमा वाले का जिये वह सेकेंट वाले कार्बन की साथ जुड़ेगा आफी क्लबई हो जाएगा यह यह वाला व दोनों को कर देगा और स्ट्रक्ट्ट्र बन जाएंगे और और जुड़ने के बाद अगर वेड़े तो तुमारे साइड है इधर हो गया तो कौन सा फार्म है बीटा सेम कहानी मेरे प्यारे बच्चों जो ग्लूपोस्त इस्ट्रक्ट्टर में थी आपको लग रहा होगा एकदम बढ़िया आखसान को टेंशन ही नहीं है पांच में पांच में आपको यहां से जोड़ गया इसके साथ दूसर चाहरे नहीं करना है अब देखो तुम्हें एक बार में समझ जब लेगा अरे तो आपको प्रस्टर आसान हो क्या देखो क्या करना है आपको आक्सीजन लेना ऑस्टिन किससे जुड़ा है प्यारे बच्चों जहां से दिखो ऑक्षें किससे किसे करनेक्ट हुआ है तर दू दूसरे बादे कर्बन पर राइट है यह बीटा वाले में जहां रखनी है तो मैंने क्या बोला जो राइट है इसे आइसे हैं तो इसे हो जाता है पिछले नमें बताए था वही कहा नहीं से अगर मैं अलफा बना तो इदर होगा अच्छे मतलब क्या होगा दूसरे पर नीचे हो जाएगा यह टूएच ऊपर तीसरे बिजान से देखो एच नीचे ओएच नीचे चैंपेंस देखो कुछ नहीं करना वेच राइट है नीचे एच उपर पांच में बिजान से दिखो त्रेच है और अब हम हमें आदे आपने वोला तक लिगोज वाले में इस यह बलकी ग है बस इसी को रोटेट कर दें क्या हो जाएगा बीटा कि नहीं कि देखा किता जली से आया मैंने क्या बोला था इसलिए मैंने क्लूपोस में कहा था अलाम से देखो टाइम लो प्रॉपर वीडियो रोग रोग के पाहुच करके बना लो एक बार बना लिए सब आसा तुमें लगे हैं अमेरिकार पच्छों कुछ मुस्किल नहीं तुम्हें देखो मैंने एक ही पेज में सब बतारिया फटापर देखो जांसे यह सब बाते जोब होता है पंटागन है पांच है तो बेंटागन नहीं बनाए फंक्शन ग्रूप क्या है वही ओ जोड़ते है देखो जो ऐल्पा दी इनक्टोसल ओट ऐल्फ क्यों और पिर ऊपर और यह यह तो यह श्यूंपर और पर नीच होती अधुके भी की शर्ण भी करोठ क्यों यह ज्यूंक नेत्साँटर मैंने रहां रहा हुगा अब यह पताना क्या ता नहीं नोरिस करेंगे इस तीसरे नंबर यहां पर क्या है दूसरा थी साथा पांच माता यहां दूस्ते फंक्शन गुर्प लगया था पाकी तो मैंची कर रहा था ग्लुकोज से तो कारपन नमबर है तो आपने पहले बजा दिया सर ठीक है ठीक है मेरे प्याने बच्चों कोई होई आगे बढ़ते फिर आप जानके अंतर पते क्या है एलफा फार्म में क्या है दोनों में अंतर देखे जो एलफा डी है तो कोई एलफा निगेटिव मतलब लेफ्ट रोटेट करा पीपेल को दी पता है आपको फ्रक्टो फ्यूरे ने उच्के लिखे यह भी पता है तो जो एलफा फ्रक्टो क्यों रिन हुद है उसमें ध्यान से देखे तो आपके स्टॉक्षर में दो थी एज्ट वेग्रुप है और दोनों क्या है एक ही साइड पे लिए कश नहीं है तो कुछ नह और बीटा वाली में भुमा देते हैं वह नीचे आ जाते हैं तो आप बढ़ियां अब दोनों में क्या सिमिलेटी मैं आपको बता भी चुका हूं दोनों का मौलेकलर फॉर्मला से मैं दोनों फंक्शनल आई तो मरें और दोनों ही क्या है रिडियूशिंग सुगर हैं पढ़क देंगे और चेम्पियंज यह बंडिक टेस्ट भी देंगे आपने पढ़ा है रिडिशिंग सोगर मतलब क्या जो फैलिंग और टॉलिंग देंगे पर सेंपल अब आपको लगा पेलिंग तॉलिंग बंडिक क्या है विगस्ट नहीं पढ़ा तो मैं हूं बताने के अब इसके साथ बनाएगा ब्रिक रेड़ कॉपर प्रेसिपिटेट और वैसे पेलिंग के साथ करेगा ना अमोनिकल की उपर स्कुरुगाइट के साथ तो उसके साथ भी क्या बनाएगा रेड पीपीटी तो बस सिंपल है मतलब यह तीनों ही रिडिउशन सुगर है मतलब इ देते क्या है इनके पास क्योंकि अलपा ऐड्रॉक्सी कार्भोनिल ग्रुप प्रिजेट है इसलिए बेंडिक्ट हो गया फैलिंग हो गया टॉलिंट इस दे रहे है तो ग्लूकोजन फ्रक्टो इस दोनों ही क्या करते है पॉजिटिव रिजल देखते है इसमें प्रॉपर पढ़ेंगे अच्छे सब्सक्राइब होता है क्या करते हैं यह सब टेस्ट देते हैं पैलिंग टॉलेंग बेंडिक्ट चुक्कि आपको भी पता है क्या है अग्या मोनिकल क्यूपर सब्सक्राइब मतलब पहलें रियेजेंट यूप्र सेटरेट अटो कौन है विंडिक्ट रियेजेंट और अमॉनिकल सिल्वर फिर नाइटरेट है तो क्या है सब्सक्राइब करें तो अब हमने बात करें तो अब हम लोग पूद गहां अब चीजे बहुत आसान होंगी और बहुत तेज आपको लगे तो आपको लगा रएं तीन तो टराइ चार तो इसको क्या बोलते हैं तो हमें उनके अग्जामपल कौन कौन से पढ़ने सुक्रोज माल्टोज यह है है मेरे प्यारे पच्छों मैं यह च्छ ! युटidente मैं आपको तोको इतना है कि इनके मुणूमर मर्स पूम है मतलब इनके सेकराइट यूनिट है और ऑर दो सेखराइट यूनित आपस में फिबीग लदाहन होगा वजय को लगा दो टो आ होगा न आ आपस में जोड़ते हैं तो कौन से पॉंड से जोड़ते हैं ग्लाइको सिडिक लिंकेज आने के चांसे बहुत ज्यादा रहते हैं हर बार इसके जोड़े होते हैं मतलब इसमें दिमांग रखो कार्बो हाइड्रेट से जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे रहेसे बांड बनेगा होता है जोड़ता है से और रहे एक होथे सब मिलेगा तुम्हें लेकिन मैं चाहता हूं तुम्हें ही याद हो जाए है न हमने क्या बोला एलफा डी ग्लूकोज और बीटा डी प्रक्टोज यह आपस में क्या करते हैं ग्लाइकोस्टिक लिंकेज से जोड़ जाते हैं एक और बन जाता है सुक्रोज ठीक वैसे माल्टो लेक्टोज में क्या होता है लेक्टोज की यूनिट्स क्या है ग्लूकोज और गैलेक्टोज यह आपस में ग्लाइकोस्टिक लिंकेज से क्या होते हैं जूड़ जाते हैं प्यारे बच्चों तो क्या बन जाता है लेक्टोज बस अब जूड़ जाते हैं तो कोई ना कोई का क्या कहीं कोई जूड जा रहा होगा आपस में नहीं न तो आपको हमें इतना समझाना है वाज एक छोटी से समझना है एक यूनिट का पहला दूसरी चौथा कारबन दोनों का आपस में जुड़ेगा और ग्लाइकोसेडिक बांड मतलब है यहां से निकल जाएगा दोनों यूनिट तिरफ एक और आपस में जुड़े होंगे एक बस यहीं कहलाता है प्यारे बच्छों ग्लाइकोसेडिक लिंकेज फिर से मेरे साधिक बद्धान से देख लो सुक्रोज में यूनिट क्या है एलपा अब सिंपल आपको कहानी बतानी है कहलें जूड़े के कैसे मैंने बोला का नामे आद गर लो सुकुरोज में किया है 1-2 माल्टोज में कि आए 1-4 लेटोज में किया है लेक्टोर ग्लुकोज का 414 अब तुम्हें दिखाता है ध्यान से डिखो फटा फट समझ में आएका तुम्हें यह देखो सुक रोज के ऐलफ क्या होगे यह होगे होगे हो और निकलेगा और ओर बॉंड के साथ आपस में जानेगे बॉस्त तब इसका और इसका आपस में क्या करेंगे जूड़ेंगे एच्ट वो निकलेगा ग्लाइकॉस्टिक बांड बन जाएगा दो लिखा भी है स्टीवन का हाइड्रोक्सील ग्लुकोज में और कारबन टू का ओएज फ्रक्टोस का यह आपस में कंडेंस होंगे एक्स्टो मॉलेक्ल निकल जाएगा और तैयार है तुम्हारा सुक्रोज तुम्हारा सामने यह वन है यह गुमा के लिए टू है यह आपस में जुड़ेंगे एक्स्टो निकलेगा सब कुछ वैसे हैं कोई और कोई नहीं नहीं है अब आपको लग रहा होगे बहुत आसान है बस एक बार बना के देख्व में रखना है बस जैसे कि सुक्रोज का आपने बना लिए तो आप तुम्हें समस्ता नहीं होगे लेक्टोज वाला भी बना लोगे फट से तुम्हें लेक्टोज वाला भी बना और वह ठीक बस तुम्हें यह लग रहा होगा सर अभी तक आप ग्लूकोज के बारे में बोल रहे थे तो हमने पढ़ा आए बढ़ा आप से याद करो मैंने बोला था कि बनता है तुम्हें लेक्टोज तुम्हें लेक्टोज सब बन जाये का से मईज़े लोकोज के तरह होगा बस पोर्ट में होच बदल देना हो गया लेक्टोज तो बस 14 14 तुम्हें करने सिंपल है इस तो कोई घबडाने कोई बात ही नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है अब मेरी बात से सुनो आपको लगना वह यह क्या है वही मनें बोला तो था ग्लूकोज जूड़ता है साइकलिक स्टॉक्चर के लिए तो हेमी असितल बनता है अब चूकी कि उसमें क्या था अल्ड़ेयड ग्रूप था फ्रट्व में कीटोन ग्रूप है तो उसको बोलते हैं के जो पहले तर में पढ़े थे वोशन यह पूसता है क्यों इन वर्चोंगर बोलता है तो बस एक चोटा सा ना कॉंसेट है लेकिन काफी इंकॉर्टिंट है आपको अपने जहन विस बात को अच्छे से बैठा लेना है कि जो सुक्रोज होता है यह क्या है डेक्स्ट्र रोटेटर ही है सुक्रोज उसका जो स्पेसिफिक रोटेशन वह इतना है और सुक्रोज की जो हाइड्रोलिसिस करें किसे मिलके बनता है अभी मैंने बुला एक तो घ्लूबोज और फ्रक्टोज से ग्लूबोज का अप्टिकल रोटेशन कितना है 52.5 और फ्रक्टोज का कितना है माइनस 92 और इनसे जो बना हुआ है सुक्रोज उसका कितना है 66.5 भाहि एक का माइनस 92 एका प्लस फिप्ली टू.ब फाइब तो इसलिए इनमॉड्स वार दोन बच्छों तो बहुत ही अच्छी बात कुछ करना नहीं बसे आपको यह एंगल पे ठाहना बागी तो मैं पता ही है हमने ग्लूकोज के परपेशन यह पड़ा नहीं था इक एन शुगर की हाइड्रोलिस कर तो लूपोस बनता है तो बस इंपल ले तो मैं पता ही है ठीक है बस अमरे क्या आप फोर्ट वाले में भुमा दिया बनका गया लेक्टोज इंशन नहीं कुछ अब अगर लूकोज का सब्सक्राइब लोग को वन फोर्ट इक तुम्हारा गया लेक्टोज का वन और ग्लूकोज का फोर्ट समझत गए तुम वेच वेच जोड़ो बचाओ ए लेक्टोज लेक्टोज का मिलता है मिल्क में है ना तीक बन गया वन फोर तो बस आप साइकली के एक्सक्राइब जानते हो तो बस आपको याद करना कौन को जूड़ने वाले उसके बाद आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा उसे माल्टोज देखो दोनों ही क्या है दोन अब मैं क्या बोला अपने दिवां में फिर से बातों को रख लो तीन अपने डाई सेक्रेट्स पढ़े कौन कौन से सुप्रोज माल्टोज और लैक्टोज एक बार एक बार रहां से वीडियो पहुंच करके सोच दीचे कि दोनों के मोनों मर्स याद है हमें है तोनों में ग है अब दिमाग कर आए है माल्टोज क्या है यह यह भी रिदूसिंग सुगर है ज्यान रखेगा अब हमने मोनो भी पढ़ लिए पर लिए अब हम बात करेंगे कि इसके बारे में पॉली से कराइट्स मतलब जिसमें टेन से जादा मोनो से क्राइट्स तो मैंने जो आपको हम इसको इनिमल स्टार्ज बोलते हैं यह प्लांट का स्टोर है यह इनिमल का स्टोर में इन तीनों को ही अगर मैं तुम्हें बता हूं तो इसमें ऐसा नहीं कि सुझति बस्टार्ज दूंटन साल इस इतने ही जानना यहां है यहां भी इन peanuts यहां भी है यहां है यहां किरेज प्राल स्में का श्रम उसका है न सब्सक्राइब और नीचे वाले की सिक्स के साथ याद करो सिक्स उपर रहेगा गुलुकोस के स्ट्क्चर में आपने बोला सब्सक्राइब लग रहा है इस सट्क्चर दिखा दीजिए अमयलोस और बैसिक जान लो अमयलोस ट्यूं आपहली किया है आपने बदाई दिया था कि उसम जोड़ गया वन्सिक्स तो है इन तार्च में 15 से 20 परसेंट ही यह मैं इस परसेंट में है और 80-85 परसेंट है अब देखो यह वन था यह फोर इसका यह पहला का लिए इसका और नीचे वाली लिए रेट को शिक्स वाले का वह यह आपस में जूड़ जाएं एक स्टू निकाल के तो इसको क्या बोलेंगे यह हो गया है मैं लोग और ऐसे दो जो वन सिक्से भी जूड़ गया है तो इस इसमें कौन सा होता है बीटा ग्लूकोज उसमें अलफा था इसमें कौन सा होता है बीटा ग्लूकोज इसमें बीटा इलफा बीटा का खेल जानते हो तुम तो बस बीटा हुगा तो देखो वेच उपर हो गया यह वन और जिससे जूड़ रहा है उसका यहां पर फोर्ट वाला आए गया तरू तो वन फोर लिंकेज से लोज में क्या होता है बीटा डी ग्लूकोज वन फोर लिं स्टार्च अलफा तेलूलोज में बीटा ठीक तुम लोग अब तुमको बढ़ा आसाना लग रहा हो अलगर आप हल्लूवा तुम लोग रहा हो गोजरेश पाउड़ हेड़ा ही काटो गोलो लगालो पिता असान अगला देखो ग्लाइकोजन अपना स्टार्च ठीक है अनिम स्टार्च परण ट्रूम में पीटीन से मिलता जोलता है मतलब मतलब चैंपियंज क्या है क्या हो रहा था खुद सोचो इस्ट्रक्शर इस सिमिलर टू एम आईलो पैक्टिंग ठीक है मतलब बहुत ज्यादा ब्रांच होता है क्योंकि वन और शिक्स आपस जुड़ेंगे तो ब्रांच इंग तो भोगी मेरे लाल आपस क्या होगा इतना जान लो ब्रांच तो जोड़े हैं तो यह है मेरे प्यारे बच्चों कार्वाइडरेड मिलते एनेक्स वीडियो में और बात करते कि इसकी प्रोटीन के बारे में प्रोटीन फिर पढ़ेंगे नियूकलिक एसरिट इक है अर्मोन वार्मोन आपको पढ़ना नहीं छोटा वीडियो क्लास बना दूंगा वाइटमिन्स के लिए ना क्योंकि वह बाकी एक्जाम के लिए काफी इंपॉर्डेंट होता आपको जानना भी चाहिए वाइटमिन्स ठीक मैरे प्यार माच्चों तो प्राम माई साइड काटा बाई-बाई-बाई-बाई-जैस रादे लोचेंपिन्स बाई